अभी भी हमारा हिमाचल प्रदेश जो है उस त्रास्ति के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है अधेक्ष महोदे मैं आपकी धन्यवादी हूँ कि आज मुझे आपने 2024 के इस बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोकसभा है यह कोई सामान्या लोकसभा नहीं है इस लोकसभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शीष नेतित्व हैं हमारे मान्य प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगातार तीसरी बार प्रधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो है वो हातिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पातर है हम सब भाते जनता पार्टी के लोग जिनें ये सौभाग्य प्राप्त हुआ और मैं ये भी मानती हूं कि हमारे भात वर्ष की जनता जिन्होंने एक स्थिर सहज और सफल सरकार को चु जाना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते है कि आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थव्यवस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संगहर्श सील जो एक चर्मराती और एक लड़ खडाती अर्थव्यवस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले दस सालों में वह अर्थव्यवस्था ग्यार में से पांच में नंबर पर आई है और बहुत तीवर्था से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो दो हजार चौबीस का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ती प्रदान करने का जलें वालन बजट है इस बोजट से जो है वह हमारी अर्थव्यवस्था को भी दिवड़ता मिलेगी महोदेजीए और जो हमारा 2027 संकलप है की विक्सित भारत की संकलब है हम प्रथम economy बनेंगे वो भी इस बिजट से अम यह पूर हम्मी एक बहुत बड़ी बाड आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल प्रदेश जो है उस त्रास्ति के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड़ के परभार से जो पीडित है मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो वित मंत्री है शिर्मती सिता रमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ के उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका अभार प्यक्त करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले 10 वर्षों में हमारी भातियों जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के अबाद 60 सालों में भी हमाचल परदेश में नहीं हुआ था आप सब आप सब हमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे मानिया जो पुरव परदान मंतरी अडल भी हा रहे है उन्होंने अपने कारयकाल में जो है वो ग्रामिन परदान मंतरी सड़क योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले 10 वर्शों में परदान मंतरी नरेंदर मोधी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्स, ट्रिपल आइटी, आई-ई-एम जैसे व पूर्टपूर जो है वो हाइवे दिया हुआ है जिसमें माने मोधे जी पांच से जादा टनर है और सेंतिस से जादा उसमें ब्रिजिज है ऐसे वेश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रक्टर वहाँ पे मिली है और साथी पूरे देश के लिए जो एक बहुती टनर नौ किलोमेटर की जो वो अटल टनर है विश्व की सबसे लंबी टनर है और वो एक सिंगल टूब हाइवे जो है वो पूरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाइडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल प्रदेश को दिये है अगर मैं यह सूची यहां पे रखूँ तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग जाए लेकिन लाखो लाभाती जो है वो चाहे मुफतराशन हो चाहे पी-एम की जो है वो मकान हो या आयुशमान हो हमारा हिमाचल प्रदेश एक ऐसे राजे है जो पूर लोग सभा में महोदे जी मेरा ये सवभागय है कि जब मैं यहां पे आई थी तब महिला आरक्षन बिल जो राजनिती में महिलाओं को जो है तेतिस परसेंट आरक्षन देता है वो बिल भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही ये सवभागय शाली जो है आठ्वी आरक्सेशन हो या हमारे जो अनदाता किसान हो उन पर फोकस हो ये मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ और मेरी एक प्रात्ना रहेगी हमारे सरकार से कि हमारे मंडिक शेतर में अगर एक इंटरनेशनल एरपोर्ट हो तो अवश ही हमारी जनता का टूरिजम की दृष्टी से बह को वेलकम करते हैं और धन्यवाद